चुने कोई एक फूल, आपके ऊपर किस देवी का हाथ है, मिलेगी आपको खुशखबरी। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। जय माता दी, जय श्री श्याम, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। तो आपको अपने दिल से जो भी फ्लावर ज़्यादा अच्छा लग रहा है, येलो, पिंक और रेड, आपको एक चुन लेना है जल्दी से। और देखते हैं टैरो कार्ड आपके लिए कौन सा मैसेज लेकर आए हैं, आपके ऊपर किस देवी का हाथ है। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको नए वीडियो मिलते रहें। तो जिन्होंने भी येलो फ्लावर चूज़ किया है उनकी रीडिंग स्टार्ट करते हैं। टैरो कार्ड आपके लिए ये मैसेज लाए हैं कि आपको पॉजिटिव रहना है, आपको पॉजिटिव एनर्जी अपने पास रखना है। आपके ऊपर देवी का हाथ सदा ही रहता है, देवी की कृपा आपके ऊपर रहती है। आपके इष्ट देवी, कुल देवी माता रानी है। माता रानी आपको हमेशा अपना आशीर्वाद देती हैं, आपको गलत रास्ते पर नहीं चलने देती। आपको एहसास होने लग जाता है जब भी कुछ गलत हो रहा है, आपको घबराहट होती है, बेचैनी होती है, आपको एहसास होता है, तो ये माता रानी ही आपको संकेत देती हैं और आपको जो भी आपको मुसीबत में पड़ने से बचाती हैं हमेशा। तो आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है और दिल से उस ऊपर वाले का शुक्रिया अदा करना है। उसके लिए आप हमेशा प्रार्थना करें ताकि वो हर कदम आपका साथ दें। आपको क्या करना है, आपको बस पॉजिटिव रहना है, पूरा भरोसा उन पर रखना है। अब जिन्होंने भी पिंक कलर का फ्लावर चुना है उनके लिए क्या मैसेज है देखते हैं। टैरो कार्ड उनके लिए क्या संदेश लाए हैं। टैरो कार्ड आपके लिए यही मैसेज लाए हैं फ्रेंड्स कि माता रानी या आपकी कुल देवी जो भी हैं आपके ऊपर हमेशा अपना आशीर्वाद रखती हैं, लेकिन आपको कुछ चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है। आपको सुबह सुबह स्नान करके उनके ध्यान स्तुति ज़रूर करना है, आपको मेडिटेशन करना है। इससे आपके काम में बहुत ही हंड्रेड परसेंट तक सुधार हो जाएगा फ्रेंड्स। आप कुछ गलतियाँ बार बार करते हैं, उन्हीं गलतियों की वजह से क्या होता है, आपके पास पैसा आते हुए माता रानी की कृपा, ईश्वर की कृपा आते हुए रुक जाती है। तो उस रुकती हुई कृपा को आपको कैसे बरकरार रखें, आप कैसे उसको बनाए रखें, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप सुबह से नहा धोकर स्नान करके आप मंदिर जाएं, शिवालय में जाएं, आपको जहाँ आपको दिल आपका करे वहाँ आप जाएं, उनका ध्यान करें, ईश्वर का ध्यान करें। मंदिर नहीं जा सकते हैं, घर में स्नान आदि करके आप उनका ध्यान करें, उनकी पूजा अर्चना करें, तो आपको आशीर्वाद उनका मिलेगा।
अभी जिन्होंने रेड कलर का फ्लावर चुना है, जी हाँ फ्रेंड्स, रेड कलर का फ्लावर चुना है, आप बहुत ही लकी हो क्योंकि ऊपर वाला अब आपके लिए एक ऐसा अच्छा समय लाने वाला है। माता रानी आपके ऊपर ऐसी कृपा करने वाली हैं जिसके विषय में आपने सोचा भी नहीं होगा कि आपके साथ इतना अच्छा हो सकता है। जी हाँ फ्रेंड्स, जब ऊपर वाले ने निश्चय कर लिया कि आपको कुछ मिलना है तो वो कहाँ से मिलेगा ये आप नहीं सोच सकते हो। वो कुछ ऐसे नए रास्ते खोलने वाले हैं आपकी ज़िंदगी में, उनका आशीर्वाद ऐसा बना हुआ है आपके ऊपर कि आपको वो सारी खुशियाँ मिलने वाली हैं जिसके आप हकदार हो, जो आपने कल्पना भी नहीं की होगी। आपको परिवार का साथ, आपकी ज़िंदगी में प्यार की कमी है तो आपको प्यार मिलेगा, आपको पैसे की कमी है तो आपको पैसा, मतलब हर तरह से आपकी तरक्की के पूरे आसार बन रहे हैं। टैरो कार्ड एक मैसेज आपको दे रहे हैं कि आपको हमेशा ही जो भी आपको एहसास होता है, आप जो भी कर रहे हैं, अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप बहुत मन लगा के पढ़ें, क्योंकि अब आपका जो समय आने वाला है वो ज़िंदगी में अभी तक ऐसा आपने नहीं देखा होगा, बहुत ही पॉजिटिव रहने वाला है। तो आप अपना हंड्रेड परसेंट झोंक दें, आप अपनी इतनी मेहनत करें, इतना दिल से काम करें। बिजनेसमैन है तो आप और मेहनत करें, क्योंकि आपका जो अच्छा समय है वो माता रानी की कृपा ऐसी बन रही है आपके ऊपर कि आपको वो सारी चीज़ें मिलने वाली हैं, सारी खुशियाँ मिलने वाली हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमेशा पैसा ही नहीं होता खुशी का कारण, खुशी का कारण अपनों का साथ होता है, मन की शांति होती है। तो जो भी है, चाहे वो अपनों का साथ हो, चाहे मन की शांति हो, वो आपको मिलने वाली है। आपको मतलब आपका समय इतना अच्छा आने वाला है कि आपने जिसकी कल्पना नहीं की होगी, वो सारी खुशियाँ आपको मिलने वाली हैं ज़िंदगी में। उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको बस बहुत ही परिश्रम करना है, अपना हंड्रेड परसेंट जो भी आपकी स्किल है उसको और इम्प्रूव करें। अगर आप बिजनेसमैन हैं तो और चीज़ें नई सीखें और नए तरह से अपनी कार्य प्रणाली को और अच्छा करें और मेहनत करें। आपको जो भी ज़रूरत है वो सारी ज़रूरतें माता रानी ने ध्यान रखी हुई हैं और आपकी वो सारी ज़रूरतें पूरी कर रही हैं और करने वाली हैं। आपका जो आगे का समय है वो आपके जीवन का सबसे स्वर्णिम समय होगा। तो बने रहें। तो जय श्री कृष्णा, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए हर हर महादेव।